तो मतलब ये ये चीज़ जो है पता नहीं कहाँ से शुरू हुई, किसने शुरू करी, और ऐसा मुझे कई बच्चे जो व्हाट्सएप से कनेक्टेड हैं उनके थ्रू ये बात पता लग रही है कि edumantra के बारे में, मेरे बारे में मतलब गलत गलत रूमर्स फैलाए जा रहे हैं, ठीक है। और नहीं चाहता था मैं ये सब चीज़ें की बताऊं, पर अब जब बात खुल गई है तो उसको हम अच्छे से अपने तरीके से अपना वर्जन जो है वो बताते हैं। तो बेसिकली जब और जिन बच्चों को जो जो लोग जिनको नहीं पता कि यार ये किस बारे में बात हो रही है, तो मैं ये बता दूं कि recently Edumantra got connected with Motion, ठीक है। एनवी सर का जो मोशन एजुकेशन सिस्टम है, ठीक है, कोटा का एक बहुत रिनाउंड जो सिस्टम है, उससे हम कनेक्ट हुए और उसी के बाद ये विवाद जो है, ठीक है, ये चीज़ जो है आ, कही जा रही है। क्या कहा जा रहा है कि Sanjiv Sir जो है उन्होंने दो करोड़ में दो करोड़ में डील करी है, चार करोड़ में करी है, कोई ये कह रहा है कि अट्ठारह करोड़ रुपए लिए हैं, ठीक है। और आ, मतलब अगेन मैं बोल रहा हूँ कि हंसी आती है ऐसी चीज़ों को मतलब देख के सुन के कि भाई क्यों कर रहे हो ये, ठीक है, किस बारे में है, क्यों कर रहे हो ये चीज़, आपको क्या हासिल होने वाला है। पर अब वो चीज़ क्लियर जो है करनी ज़रूरी थी, ठीक है। जो बच्चे सिंसियरली जुड़े हैं, जो आज भी नाइन टेंथ में जो अभी पढ़ रहे हैं और जो अभी इलेवन ट्वेल्थ या उससे आगे भी चले गए हैं, जो ट्रस्ट के साथ एक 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 इमोशन के साथ edumantra से जुड़े हैं, ठीक है, मुझसे जुड़े हैं, उनके लिए ये चीज़ क्लियर करनी ज़रूरी थी, ठीक है। और इसीलिए मैं ये वीडियो में आपको चीज़ें बताने वाला हूँ, ठीक है। तो अब बात बेसिकली कहाँ से शुरुआत हुई थी या क्यों ये कनेक्शन भी हुआ, edumantra और मोशन का कनेक्शन कैसे और क्यों हुआ है, वो चीज़ भी आप समझ लो कि आ, कुछ चार से पाँच महीने पहले आपको पता है कि यार मैं मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें एक चैनल के डिप के बारे में बात हुई थी। यार चैनल जो है उस पर काफ़ी दिन से एक्टिविटीज़ बहुत कम हो गई, ठीक है, और सिर्फ Science का कंटेंट जो है वो आ रहा था और काफ़ी मतलब मैं भी काफ़ी डीमोटिवेटेड था उस टाइम, ठीक है। और उसी दौरान जो है ना, मतलब आप लोगों का प्यार जो है उसने फिर से खड़ा किया, ठीक है। और जो रीस्टार्ट का चैनल जो है उसको हमने हमने मिलकर शुरू किया, ठीक है। So basically Restart is a another channel, YouTube का चैनल है, जहाँ पर लगभग तीस हज़ार बच्चे जो है हमसे जुड़े, ठीक है, उसी दो चार दिन के आसपास में। और अब जो है नए एनर्जी के साथ जितने बच्चे नाइन्थ और टेंथ वाले हैं वो वहाँ से पढ़ना शुरू कर दिए, ठीक है। ये मैं बात कर रहा हूँ I think तीन महीने पहले की बात है और उस टाइम तक कंटेंट जो है लगभग डेली आ रहे थे, ठीक है। पर एक और आ, मतलब ये कहोगे एक और दिमाग में टेंशन जो है वो बिल्ट होना शुरू हुई। और वो इसलिए क्योंकि बच्चे ये कमेंट किए जा रहे थे कि सर Science का तो कंटेंट आ रहा है, नाइन्थ का आ रहा है, टेंथ का आ रहा है, पर बाकी सब्जेक्ट्स जैसे edumantra में पहले आते थे इंग्लिश, Maths, एसएसटी, ठीक है, हिंदी, तो बाकी सब्जेक्ट्स जो है वो हम कैसे पढ़ें, ठीक है, या उसका क्या होगा। और मैं शुरुआत से जब से हम जब से मैं पर्सनल लेवल पे edumantra पे जब से मैं काम कर रहा हूँ, शुरू करा है, तब से ही ना ये एक चीज़ है कि यार वैल्यू एडिशन जो है वो तब तक मैं नहीं मानता हूँ जब तक आपको सेटिस्फाई नहीं कर देता हूँ मैं, ठीक है। तो वो जब सवाल आने लगा ना तो मैं मैंने वो जिक्र तो नहीं किया, लेकिन मेरे अंदर ही वो चीज़ जो है ना घूमते जा रही थी। और जब वो एक वेकेशन वाला ब्रेक आया तो काफ़ी ज़्यादा मैं उस चीज़ को लेके चिंतित था, ठीक है। और उसी दौरान जो है ना मेरी बातचीत एनवी सर के साथ में हो रही थी, मतलब बातचीत जब भी हुई तो हमने एक म्यूचुअली एक चीज़ ना एक चीज़ पे अग्री किया, और वो एक प्रॉब्लम है असल में जिसको हमने सॉल्व करने की बात करी। So what is that problem कि बच्चा जो दसवीं के बाद मेजॉरिटी का ही बच्चा जो है वो मेडिकल की तरफ, इंजीनियरिंग की तरफ, आईआईटी की तरफ, नीट की तरफ जो है वो तैयारी जब करता है तो काफ़ी हद तक जो उनके फेलियर्स होते हैं या जो दिक्कतें होती है जो फेस करते हैं, इट इज़ because कि वो उनका फाउंडेशन मजबूत नहीं है, ठीक है। और ये चीज़ जो है मैं भी इस चीज़ को अग्री करता हूँ और सर का भी यही मानना है, ठीक है, कि यार मेजॉरिटी बच्चों की दिक्कत होती है। और इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हुए, ठीक है, हमने ये डिसाइड करा कि हम यूट्यूब पे फिर से बेस्ट कंटेंट, ठीक है, ऐसा कंटेंट जो बच्चे के फाउंडेशन को मजबूत करे और जब बच्चा दसवीं से ग्यारहवीं में जा रहा है ना तो उसको वो गैप ना महसूस हो और वो जो नीट और जेई की तैयारी कर रहा है ना वो सही से कर सके। तो ये इसमें मुझे नहीं लगता कि कोई गलत चीज़ हुई थी। और इसी को लेके हम कोलैबोरेट हुए और हमने ये डिसाइड किया कि रीस्टार्ट वाले चैनल पे हमारे, ठीक है, आ, मैं एनवी सर की पूरी टीम के साथ मिलके, ठीक है, और एक अच्छा मतलब जो बताया मैंने कि इंडिया से बेस्ट टीचर्स को हम लाके, ठीक है, कोटा की ताकत, कोटा के अच्छे टीचर्स को हम लेके और हम ये पूरा सिस्टम यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे होंगे, ठीक है। मुझे यहाँ पर भी गलत नहीं लगता है, ओके। और बात रही पैसे की, तो भाई आप भी समझ सकते हो कि ये क्या, इसमें कोई एज सच लॉजिक नहीं है, ठीक है। और ऐसा भी नहीं कि हम यहाँ पर कुछ कोर्स ला रहे हैं कि वो उस तरह की चीज़ हो, ठीक है। So this will be best quality premium content already आना शुरू हो गए हमारे Restart Channel पर, ठीक है। तो आप वो भी समझ सकते हो। तो जितने भी ऐसे रूमर्स हैं ना, उनको बस एक ही चीज़ कहना चाहूँगा, मैं पिछले पंद्रह साल से ज़्यादा समय से ना मैं पढ़ा रहा हूँ, ऑफलाइन में पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। नाइन टेंथ के बच्चों के को इतने साल से मैं एवरी ईयर देख रहा हूँ, हज़ारों बच्चों को, अब तो लाखों बच्चों को अपन, ठीक है, मिल रहे होते हैं, उनकी फीलिंग्स को समझ रहे होते हैं, ठीक है। तो ऐसी ऐसी चीज़ों में आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। जो लोग बोल देते ना उनको वहीं पे छोड़ दो, ठीक है। आप अपने पढ़ाई पे ध्यान दो। आपके अभी जो टेस्ट, पीरियड टेस्ट जो हो रहे हैं उसके लिए कंटेंट हम पीछे तैयार कर रहे थे, बेस्ट टीम ला रहे हैं, बेस्ट इनोवेशन के साथ में आ रहे हैं। कोई भी ऐसी जो रूमर्स होगी ना उस पर आपको मानना नहीं है, ठीक है। और मतलब अगर ये चीज़ होती ना, मतलब मैं बोल रहा हूँ कि मैं आपको इतने समय से ऑफलाइन से ऑफलाइन से जुड़ा हूँ, यूट्यूब पर लगभग नौ साल दस साल होने को आ गए, ठीक है। पिछले चार पाँच साल से मैं नोट्स जो भी मैंने क्रिएट करे हैं, जो क्यूरेट करे हैं, ठीक है, उस चीज़ को एवरी ईयर मैं आपको देता रहता हूँ, ठीक है। जैसे कि आपको ये वाला जो मैंने पिछले कुछ दिन पहले, ये तो हर चीज़ जो है बिकी गई है, ठीक है। When I से कि भाई कंटेंट इसमें डाला गया है तो ये मैं कह तो सकता हूँ ना, ठीक है, वो चाहे जिस भी पब्लिकेशन से हो। अगर मैं यहाँ पर ये कोशिश करूँ कि भाई अगर आपको एक बेस्ट प्राइस में, आप देख सकते हो, एक अच्छी प्राइस में अगर मैं आपको किताब दे सकता हूँ तो क्यों ना दूँ, ठीक है। तो जितने भी लोग ऐसे ये सोच रहे हैं ना, उनको बस यही कहना चाहूँगा, भाई ये ओपन प्लेटफॉर्म है, ऐसी बातें होती रहेंगी, ठीक है, और आपको इन बातों पे ध्यान नहीं देना है और अपनी पढ़ाई जम के करनी है, ठीक है। इन सब चीज़ों को पे फोकस नहीं करिए और शेयर करिए इस वीडियो को, जितने भी अपने edumantra के जितने भी बच्चे हैं उनसे शेयर करिए, ठीक है। आपका प्यार जो है वही हमको बनाए रखता है और वो ताकत देता है कि हम फिर से आपके लिए कुछ अच्छा कर पाएँ, ठीक है। तो बस इतना ही कहना चाहूँगा, जितने भी बच्चे नाइन टेंथ वाले हैं, आपके लिए एक बेस्ट टीम का लेक्चर्स ऑलरेडी शुरू हो गया है हमारे Restart Channel पर। नीचे <clears throat> आप डिस्क्रिप्शन में जो है जाके चेक कर लीजिएगा। और इसी के साथ वीडियो को एंड करता हूँ। और अगर ऐसी कोई रूमर आप तक आती है तो आपको पता है कि Sanjiv Sir ने बता दिया है, इसका आंसर दे दिया हुआ है, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में। और लाइट चैप्टर जो है वो आने वाला है। इसके अलावा केमिस्ट्री, फिजिक्स सबके जो टीचर्स हैं, बढ़िया बढ़िया टीचर्स आपके सारे सब्जेक्ट्स के, वो ऑलरेडी उन्होंने लेक्चर्स डालना शुरू कर दिया है, ठीक है। तो अपनी पढ़ाई करिए और मस्त रहिए, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में। टिल then bye bye, जय हिंद।